आप सभी लोग इसे जानते होंगे, पढ़ा भी होगा, लेकिन आपने इसे कभी इस तरह, कभी इस तरह या फिर आपने इस तरह पढ़ा होगा। लेकिन मैं आपको बताती हूँ इसको इस सीरियल में पढ़ने से हमें क्या और मिलने वाला है। आइए जानते हैं कुछ नई Trick. I we you they, ये जो पहला पार्ट है ये आपका प्लूरल में आता है और ये जो बाकी बचा हुआ है ही she it, ये सिंगुलर में आता है। हमने इसे सीरियल से तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है। ऊपर से पहला पार्ट आई वी, ये फर्स्ट पर्सन है यानी मैं और हम, और सेकंड पार्ट you यानी तुम, ये सेकंड पर्सन है जिससे हम बात करते हैं, और ये जो थर्ड पार्ट है ये सभी थर्ड पर्सन में आते हैं। I we you they he she it, I we you they he she it, I we you they he she it. इस तरह पढ़ने से ये आसान लगता है और हमारी ज़ुबान पर जल्दी से थिरकने लगता है। क्या आपको ये Trick पता थी? और भी नई नई english की Trick जानने के लिए हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए।